तो स्वागत है आपका आपके अपने सेनल मनी मैटर्स में आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एश्रम कार्ट के बारे में कि इश्रम कार्ट की जो पहली किष्ट है वो आपको कब मिलेगी किष्ट की जहां हम बात करेंगे तो पान पान सो रुपे के चार किष्टें आप को मिलनी है दिसंबर जनवरी फरवरी और मार्च में आपको चार किष्टे मिलनी है एक उससे पहले ये जान लीजे कि क्या अगर आप जनवरी में इश्रम कार्ड बनवाते हैं तब आपको ये किष्टे मिलेंगी या नहीं मिलेंगी देखें अभी तक गौर्णमेंट ने ये चीज साफ नहीं करी है कि जो लोग जनवरी में कार्ट बनवाएंगे या फरवरी में कार्ट बनवाएंगे उनको 2000 रुपे मिलेंगे या नहीं मिलेंगे लेकिन फिलाल ये है कि 31 दिसंबर 2021 तक अगर आपका लेवर कार्ट बना हुआ है या आपका ईश्रम कार्ट बना हुआ है तब आपके एकाउंट में 500 रुपे की चार किष्टें डिलिवर की जाएंगी अब यहाँ पर जो डिलिवरी है वो महिने वाइज नहीं है इस बात का ध्यान रखेगा कि आपको दो महिने की किष्ट यानि की 1000 रुपे की दो किष्टें आपको आएंगी दो महिने का एक बार में आएगा और इसकी जो पहली किष्ट होगी वो जनवरी में आपको देखने को मिलेगी जैसा रिसर्च कहती है जो मैंने नेट से रिसर्च की है कनफर्म डेट तो किसी को नहीं पता भी क्योंकि गौश्ट ही इसका इनाउंस करेगी लेकिन सुनने में ऐसा आ रहा है कि 26 जनवरी से पहले या 26 जनवरी के असपास आपको ये किष्ट वहाँ पर मिल सकती है गरतंद दिवस के उपलक्ष में कुछ नए अलान भी आपको देखने को मिल सकते है वहीं जो आपको दूसरी किष्ट मिलेगी यानि कि फरवरी और मार्च की जो आपको किष्ट मिलेगी वो आपको मार्च में मिलेगी होली से पहले ये अभी तक क्यास जो है लगाये जा रहे है एक बात और यहांपर कहना चाहता हूँ कि अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं मुझसे कॉल पर बात करना चाहते हैं तो आप Instagram पर मुझे Follow कर डीजेगा क्योंकि Instagram पर मैं काफी active रहता हूँ और आपके कई सारे चुमित्र हैं मेरे वो मुझसे बात करते हैं अगर उन्हें कुछ प्रॉब्लम्स आती है मतलब SBI के अकाउंट खोलने में दिक्कत आई है काई सारा नोगों ने मुझसे बहुत साइब बाते पूछी है तो वहाँ पर आप one-to-one call करके मुझसे बात कर सकते हैं लिंक उसका description box में आपको मिल जाएगा तो पहली बात इंकल कर ये आती है कि आपको 26 जन्वरी से पहले जहां तक possibility दिख रही है कि आपको एश्रम का वो है जो आपकी amount आनी है वो आपको मिल जाएगी साथ-साथ एक caution इसमें बड़ा विचित आया मेरे सामने कि हमारा लेवर कार्ड भी बना हुआ है और हमारा इश्रम कार्ड भी बन गया है तो क्या हमारे पैसे दोनों में आएंगे नहीं आपके पैसे सरफ एक ही में आएंगे या तो इश्रम कार्ड के थुरू आएंगे पैसे या आपके labor card के थुरू आएंगे अब एक सवाल यहाँ पर और आता है कि क्या 2000 के बाद हमें 2000 हमारे जब पूरे हो जाएंगे तो और हमें पैसे मिलेंगे अगेन इसके बारे में अभी कोई update नहीं है लेकिन पिछले साल जब lockdown लगा था या उससे पहले जो lockdown लगा था उस lockdown में जन्धन एकाउंट में भी पैसे आये थे साथ-साथ जो labor card था उसमें भी 500 रुपे की तीन किष्टे मेजी गई थी तो आप ये उमीद लगा सकते हैं कि अगर कोई बड़ी कोई आबदा आती है या lockdown की इस्तिती दुबारा से बनती है भगवान ना करें कि ऐसे इस्तिती बने क्योंकि बहुत मुश्किल हो जाता है शर्मिकों के लिए और सभी के लिए होता हम जलसों के लिए भी दिक्कत होती है तो उस case में हो सकता है कि कोई चलान हो या फिर जो एलान होगा वो 15 अगस्त को लाल के लिए से हो सकता है ये शर्म कार्ड वालों के लिए लेकिन फिलाल यही है कि जो तुकिष्टे हैं वो जनवरी में 26 तारिक से पहले आने की उमीद आप रख सकते हैं साथ-साथ मार्च में आप होली के आसपास या होली से पहले आप यह उमीद रख सकते हैं अगर आभी तक आपने अपना एशर्म कार्ड नहीं बनवाया है तो नस्दी की किसी साइबर कैफे या सेसी सेंटर से बनवा लीजे या कुछ से बना लीजे कोशिश कीज़े रात में बनाने की क्योंकि रात में सरवस्ट में प्रॉब्लम से तिनी नहीं है ध्यान रखिएगा कि ये बहुत बड़ा मित है कि 31 सारीक के बाद नहीं बनेंगे बनेंगे जरूर लेकिन जो पैसे की सिचुएशन है उसके बारे में कयास यही है है या तो आपको एक स्ट सीन मिलेगी या कोई भी स्ट सॉनमेंट वहाँ पर नहीं मिलेगी लेकिन अर्थिस करोर लोगों के इश्रम कार्ड ponnay है ये बिल्कुल बात कला था कि 31 सारीक के बाद नहीं बनेंगी 31 सारीक के बाद बनेंगे इश्रम कार्ड लेकिन जो installment है वो शायद आपको ना मिले लेकिन इस साल के installment ना मिले हो सकता है next year के आपको मिल जाए तो e-shram card अपना बनवा लीजे साथ-साथ उसके अंदर जो benefits है उन benefits को पूरा लीजे क्योंकि आने वाले दिनों में e-shram card एक extended रूप में हो जाएगा उसका विस्तार हो जाएगा और आप बहुत असानी के साथ उसमें जितनी पिसुविधाय है उसका फाइदा आप उठा पाएंगे वीडियो को आगे शेयर जरूर करिएगा और इस तरह के के एक इव कंटेंट देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजएगा मिलता हूँ आप से एक नई वीडियो में जब तक अपना बहुत बहुत ध्यान रखेगा जय हिन जय भारत